श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि महाशिवरात्रि का जो पर्व है वो आ चुका है और आप सभी लोगों को महाशिवरात्रि के इस पर्व की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएँ। दोस्तों, महाशिवरात्रि जो है वो साल में सिर्फ एक बार आती है और महाशिवरात्रि का एक ऐसा दिन होता है जिस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह हुआ था। और दोस्तों, हम महाशिवरात्रि के दिन सभी लोग भगवान भोलेनाथ की पूजन आराधना करते हैं उनको प्रसन्न करने के लिए। तो आपके पास भी एक बहुत बड़ा मौका है, आपके जीवन में बहुत सारी दुख और समस्याएं चल रही हों, आपकी कोई विशेष मनोकामना हो तो भाई यह महाशिवरात्रि को बिल्कुल मत छोड़ना। हम आपको कुछ ऐसे विशेष छोटे-छोटे उपाय बताने जा रहे हैं इस महाशिवरात्रि को किए जाने वाले, जिन उपाय को करने से आप जो चाहोगे आपको वो मिलेगा। पर उपाय को करते समय पूरे मन और पूरे विश्वास से आपको ये उपाय करना होगा, क्योंकि महाशिवरात्रि के दिन छोटा सा छोटा उपाय भी आपको बहुत बड़ा फल दे जाता है जिसकी आपने कल्पना भी नहीं करी होती है, है ना। तो इस दिन को बिल्कुल मत छोड़ना, हम आपको यह उपाय बता रहे हैं, आप इनमें से अपनी इच्छा अनुसार कोई भी उपाय करके ज़रूर देखिएगा। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं उपायों के बारे में। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बहुत ही साधारण उपायों के बारे में जो कि सभी कोई कर सकते हैं, ठीक है। जिन उपायों को करने से भगवान भोलेनाथ आपसे प्रसन्न होंगे और आपको आशीर्वाद प्रदान करेंगे। सबसे पहली बात दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन प्रातःकाल सुबह सुबह उठकर ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करके एक लोटा जल भगवान भोलेनाथ को ज़रूर चढ़ा कर आना है, ठीक है। उस एक लोटे जल के अंदर अगर आप चाहें तो एक कमल गट्टा जो होता है ना गोल गोल, वो कमल गट्टा डालकर भगवान भोलेनाथ की शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ाकर आ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों बेलपत्र फूल वगैरह जो आप अपने साथ लेकर जाएँ वो आप लेकर जा सकते हैं और भगवान भोलेनाथ पर चढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो ये तो आपको पक्का करना ही करना है, एक लोटा जल, बेलपत्र, फूल वगैरह जो आप लेकर जाएँ वो तो चढ़ाना ही चढ़ाना है। साथ ही में एक घी का दीपक गोल बाती का तैयार करके ले जाइएगा। बढ़िया एक लोटा जल चढ़ाने के बाद भगवान जी की आरती उतारने के बाद आप वह दीपक भगवान जी को मतलब समर्पित कर दीजिएगा, ठीक है। दीपक जलाने के बाद दोस्तों अब हम बात करते हैं कुछ विशेष उपायों के बारे में। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि भाई आपके घर में जो है कोई ऐसा व्यक्ति है जिसके घुटने दर्द करते हों, जिसको जो है पैरों से चलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत समस्याओं का सामना करना पड़ता हो, क्योंकि कई सारे लोगों के घर में बुजुर्ग होते हैं जिनको चलने में बहुत ज़्यादा दुख और समस्याएं होती है, तो उन लोगों को क्या करना चाहिए, महाशिवरात्रि के दिन उनको सरसों के फूल लाना चाहिए। कितने सरसों के फूल लाना चाहिए? 108 सरसों के फूल। कहाँ से लाना चाहिए? ये आपको गेहूँ के खेतों में बहुत आसानी से मिल जाएंगे, है ना। तो आपको 108 सरसों के फूल गिनकर अपने घर से जो है लेकर शिव जी के मंदिर जाना चाहिए। क्या करना चाहिए? 108 सरसों के फूलों को ले जाकर भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर प्रातःकाल सुबह सुबह चढ़ा देना चाहिए। चढ़ाने के बाद दोस्तों कुछ समय चढ़े रहने देना चाहिए। उसके बाद आपको इन्हीं जो है 108 सरसों के फूलों को वापस से शिव जी की शिवलिंग के ऊपर से उठा लेना चाहिए, अपने घर ले आना चाहिए, ठीक है। अब इन 108 सरसों के फूलों को आपको 108 दिनों तक प्रातःकाल सुबह सुबह एक एक करके चबा चबा कर खा लेना चाहिए, ठीक है। अगर आपको घुटनों में ज़्यादा समस्या है, ज़्यादा घुटने दर्द करते हैं या चलने में बहुत ज़्यादा समस्या होती है, तो आप 5 दिनों के भीतर 108 सरसों के फूलों को जो है बराबर बराबर मात्रा में खा लीजिए, आपको आपके घुटनों में आराम मिल जाएगा, चलने में दुख और समस्या नहीं होगी, ठीक है। ये बहुत ही विशेष उपाय है, महाशिवरात्रि के दिन करने का है। बहुत सारे लोग परेशान हैं, इसलिए हमने आपको इस उपाय को बताया है।
चलिए दोस्तों अगले उपाय की बात करते हैं। दोस्तों अगले उपाय आप अपनी मनोकामना के लिए कर सकते हैं। आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो अपने घर से एक लोटा जल के साथ में आप ले जाइए एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दाने। आपको आराम से मिल जाएंगे अपने रसोई घर में एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दाने। कोई भी कर सकता है इस उपाय को, भले ही वो बड़ा हो, छोटा हो, बच्चा हो, कैसा ही हो, वो अपनी मनोकामना के लिए इस उपाय को कर सकता है, ठीक है। एक लोटा जल भगवान शिव जी को चढ़ाकर आपको लेना है एक काली मिर्ची और सात काली तिल के दाने, जिसके आप लड्डू खाते हो ना, वो वाली काली तिल। और इन दोनों ही चीज़ों को अपनी सीधे हाथ की हथेली में रखना है। सीधे हाथ की हथेली में रखने के बाद दोस्तों इसे भगवान शिव जी के शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए अपनी मनोकामना भगवान शिव जी से बोलते हुए इसे शिव जी के शिवलिंग के ऊपर आपको समर्पित कर देना है, ठीक है। समर्पित करने के बाद दोस्तों भगवान से प्रार्थना कर लेना है और अपने घर वापस आ जाना है, है ना। उसके बाद में दोस्तों महाशिवरात्रि के दिन बेर चढ़ाने का बहुत ही बड़ा विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति महाशिवरात्रि के दिन बेर चढ़ाता है भगवान भोलेनाथ उससे बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। सिर्फ एक बेर चढ़ाने से भगवान भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। किस दिन? महाशिवरात्रि के दिन चढ़ाने से। तो बढ़िया प्रातःकाल सुबह सुबह एक बेर ले लो आप अपने साथ, आपको ज़्यादा बेर मिले तो ज़्यादा बेर ले लो, साथ ही में जो भी आप केला, सेवफल वगैरह चढ़ाना चाहते हैं वो भी चढ़ा सकते हैं, पर बेर का विशेष महत्व होता है, ठीक है। तो आपको अगर एक बेर मिलता है तो एक चढ़ाइए, ज़्यादा मिलते हैं तो ज़्यादा भी चढ़ा सकते हैं। तो भगवान भोलेनाथ के ऊपर आप एक बेर तो अवश्य चढ़ा ही चढ़ाएं, कुछ नहीं बोलना है भगवान से आपको, बस एक बेर चढ़ाकर भगवान से प्रार्थना करके आशीर्वाद लेकर अपने घर वापस जाना है। इससे भगवान बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों अगर आप चाहें तो भगवान शिव जी पर चढ़ा हुआ जो भी बेर होगा वो बेर आप अपने साथ रख लीजिए या पहले से चढ़ा हुआ हो, ठीक है, उस बेर को अपने पास रख लीजिए। और जब भी आपके घर में, आप हमेशा उसे रखे रहिए, ठीक है। जब भी आपके घर में किसी का भी पेट दर्द होता हो, उधर से जुड़ी हुई कोई समस्या हो जाए, तो उस समय उस बेर को खिला दीजिएगा, उस बेर का थोड़ा सा भाग खिला दीजिएगा, आधे एक घंटे के अंदर आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही विशेष उपाय है, पर सिर्फ महाशिवरात्रि के दिन किया जा रखा हुआ ये बेर जो है आपको फल दे पाएगा। मतलब महाशिवरात्रि के दिन शिव जी पर चढ़ा हुआ बेर ही आपको इस उपाय में फल दे पाएगा, है ना। चलिए दोस्तों अगले उपाय की हम लोग बात कर लेते हैं। अगले अगले उपाय में आपको करना क्या है कि इस अगले उपाय में आपको लेना है एक धतूरा और सात बेलपत्री। यह उपाय उन लोगों को करना है जिन लोगों के घर में बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे व्यक्ति हैं, ऐसे सदस्य हैं जो कि मतलब गलत व्यसन में पड़ गए हैं, शराब वगैरह आदि का जो है सेवन करते हैं और वह चाहते हैं कि वह सही राह पर आ जाए। उनके घर के सदस्य चाहते हैं कि भाई वो व्यक्ति जो है सही राह पर आ जाए, गलत संगत में ना पड़े। तो उसके लिए आपको महाशिवरात्रि के दिन यह उपाय करना है। करना क्या है दोस्तों, इस उपाय में आपको लेना है एक धतूरा। धतूरा जो जिसमें गोल गोल कांटे कांटे लगे हुए होते हैं ना, वो वाला जो कि भगवान शिव जी को समर्पित होता है। एक धतूरा लेना है और सात बेलपत्री लेनी है। कितनी? एक धतूरा और सात बेलपत्री लेनी है, ठीक है। दोनों ही चीज़ें ज़रूरी है। और दोस्तों इन दोनों ही चीज़ों को लेकर आपको महाशिवरात्रि के दिन दोपहर के 12 बजे भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर इसे शिव जी की शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलकर चढ़ा देना है, ठीक है। और भगवान से प्रार्थना कर लेना है। बस इतना सा काम है। निश्चित ही आपके घर में जो भी गलत सदस्य होगा, गलत संगत में पड़ा हुआ होगा, वो धीरे धीरे सही राह पर आ जाएगा, ठीक है। करके ज़रूर देखिए, कोई भी आपको उपाय को करने में समस्या आती है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। चलिए दोस्तों अगले उपाय के बारे में बात करते हैं। अगला उपाय अगर आप लोग करते हैं तो इससे आपके घर में लड़ाई झगड़ा जो होता होगा वो दूर हो जाएगा, है ना। लड़ाई झगड़े को दूर करने के लिए आपको करना क्या होगा, आपके घर में प्रेम बिल्कुल भी नहीं है, प्रेम बचा ही नहीं है, तो भाई आपको लेना है सात गेहूँ की बाली। कहाँ से लाओगे? गेहूँ के खेत से लाओगे। सात गेहूँ की बाली तोड़कर ले आओ महाशिवरात्रि के दिन प्रातःकाल सुबह सुबह आपको करना है, इसे जो है अपने घर में घुमा लेना है ना। पूरे घर में आपने सात गेहूं की बाली को आपने घुमा लिया। घुमाने के बाद आपको पहुंचना है भगवान शिव जी के मंदिर में, ठीक है। भगवान शिव जी के मंदिर में पहुंचकर प्रातःकाल सुबह सुबह अपना नाम और अपना गोत्र बोलकर इसे भगवान शिव जी की शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है और भगवान से विनती करना है, प्रार्थना करना है कि भगवान भोलेनाथ हमारे घर में जो प्रेम खत्म होता जा रहा है वह आप वापस से ले आइए और आपका आशीर्वाद कीजिए। निश्चित ही आपके घर में धीरे धीरे प्रेम बढ़ना शुरू हो जाएगा। भाई भाई में लड़ाई झगड़ा होता होगा तो वो कम हो जाएगा और सास बहू में लड़ाई झगड़ा होता तो वो कम हो जाएगा। सभी आपके घर में प्रेम आ जाएगा, बस ये है, है ना। उसके बाद में दोस्तों अगले उपाय की अगर हम लोग बात करें तो ये बहुत ही विशेष उपाय है। इस उपाय को करने से अगर आपके घर में किसी का व्यवसाय नहीं चल रहा होगा, नौकरी धंधा पानी नहीं चल रहा होगा, दुकानदारी नहीं चल रही होगी, तो उसके लिए आप ये उपाय कीजिए। और या तो जीवन में बहुत कष्ट होगा, कुछ अता पता नहीं होगा, तो भी आप ये उपाय कर सकते हैं। करना क्या है, इस उपाय में आपको लेना है एक धतूरा। क्या लेना है? एक धतूरा। उस धतूरे को आपको जो है हल्दी में डुबो लेना है। हल्दी में कैसे डुबोगे? या तो उस धतूरे के ऊपर पूरे में हल्दी लगा लो, या तो गीली हल्दी कर उसे हल्दी में डुबो लो, है ना। पूरे में आपको हल्दी उसके गोलम गोल लगा लेनी है, है ना। उसके बाद दोस्तों महाशिवरात्रि के दिन रात्रि को 12 बजे आपको इस हल्दी में डूबे हुए धतूरे को लेकर भगवान शिव जी के मंदिर जाना है, है ना। रात्रि को 12 बजे। आप कहेंगे मंदिर तो खुले नहीं रहते हैं, कुछ भी करके आप मंदिर जाइए, क्योंकि उसी समय किया जाने वाला यह विशेष उपाय है ना। रात्रि को 12 बजे भगवान भोलेनाथ के ऊपर यह धतूरा चढ़ाइए। धतूरा चढ़ाने के बाद दोस्तों पाँच से दस मिनट तक चढ़े रहने दीजिए। उसके बाद इस धतूरे को उठाइए। उठाने के बाद किसी भी लाल कपड़े में बांधिए, अपने साथ एक लाल कपड़े का टुकड़ा लेकर जाइएगा छोटा सा, उस लाल कपड़े में बांधिए। बांधने के बाद सीधा अपने घर ले आइए, या अपने बिजनेस दुकानदारी जहाँ पर भी आपकी जगह हो वहाँ पर ले जाइए, या आप अपने घर में सुख शांति चाहते हैं तो भैया अपने घर में ले आइए, उसे घर में लाकर किसी भी अच्छे स्थान पर या शुद्ध स्थान पर अच्छा से बांध दीजिए। रख भी सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इस उपाय करने से आपके घर में व्यापार धंधा जो भी धन की धन से जुड़ी हुई समस्या होगी वो दूर हो जाएगी। साथ ही में आपके घर में सभी लोग अच्छे से रहने लगेंगे, दुख कष्ट दूर हो जाएंगे, है ना। बहुत ही विशेष उपाय है, ज़रूर आप लोग देख सकते हैं, है ना। चलिए दोस्तों अगले उपाय के बारे में बात करते हैं। इस उपाय को, को करने से आपके शरीर में जो भी रोग बीमारी होगी, आपके घर परिवार में किसी को रोग बीमारी होगी तो वो ठीक हो जाएगी, ठीक है। पर करना सिर्फ महाशिवरात्रि के दिन है। महाशिवरात्रि के दिन आपको लेना है सात बेर। कितने? सात बेर। जो बेर आप खाते हो ना, जो कि अभी हमने आपको एक बेर का उपाय बताया था, उसी से जुड़ा हुआ ये उपाय है। सात बेर इसमें आपको लेना है। सात बेर लेकर आपको करना है, जिस व्यक्ति के लिए आप ये उपाय कर रहे हैं, जो व्यक्ति बीमार है, जिस के ऊपर बड़ी से बड़ी रोग बीमारी ने जिसको घेर कर रखा हुआ है, उस व्यक्ति के पास जाकर सात बेर लेकर उस व्यक्ति के ऊपर से आपको सात बेर घुमाने हैं। मतलब एक बार सात बेर घुमा ले लें हैं और सीधे दोपहर के बारह बजे महाशिवरात्रि के दिन शिव जी के मंदिर पहुंचकर इसे शिव जी के शिवलिंग के ऊपर सात बेर चढ़ा देना है, ठीक है। और भगवान से प्रार्थना कर लेना कि वह व्यक्ति ठीक हो जाए। बस इतना सा उपाय रोग बीमारी में आपको अंदर देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
अब दोस्तों अगला विशेष उपाय के बारे में बात करें तो ये उपाय सबको करना है। अगले विशेष उपाय में आपको शाम के समय प्रदोष काल में एक गोल बाती का घी का दीपक भगवान भोलेनाथ के मंदिर में जाकर ज़रूर जलाना है। या तो दोस्तों बेलपत्री के वृक्ष के नीचे जाकर भी जला सकते हो, या तो तीन जगहों पर आप दीपक जला सकते हो, है ना। तीन गोल बाती का घी के दीपक तैयार करके पहला दीपक आपको बेलपत्री के वृक्ष के नीचे, दूसरा दीपक आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर के मतलब जाकर लगाना है या भगवान भोलेनाथ की चौखट पर जाकर लगाना है, तीसरा दीपक आपको आंवले के वृक्ष के नीचे जाकर लगाना है, लगा देना है, ठीक है। इन तीन जगहों पर आप महाशिवरात्रि के दिन दीपक लगाओ, भगवान से प्रार्थना करो, आपको बहुत कुछ फल की प्राप्ति हो जाएगी, ठीक है। अगर नहीं जा सकते बाहर तो अपने घर के मुख्य द्वार की चौखट पर जाकर ये दीपक लगा दो, एक गोलपाती का भगवान भोलेनाथ के नाम का स्मरण करते हुए भगवान भोलेनाथ आपसे प्रसन्न हो जाएंगे और आपको वो सब कुछ दे देंगे जितने की आपने कभी कल्पना भी नहीं करी होगी। तो दोस्तों ये सभी वो उपाय थे जो कि आप महाशिवरात्रि के दिन कर सकते हैं और इनका आपको बहुत ही विशेष फल की यहाँ पर प्राप्ति होगी। आपको कोई भी समस्या आती है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं और ये सभी जानकारी आप हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर भी पढ़ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।